दोस्तों, आज मैं आपको पैसे से जुड़े नौ ऐसे नियमों के बारे में बताऊंगा जिन्हें जानने के बाद आप बहुत ही आसानी से पैसे कमा सकते हो और उन्हें बचा भी सकते हो। जैसा कि आप जानते ही हो कि पैसे से जुड़े नियम इंसान को स्कूल या कॉलेज में कभी नहीं पढ़ाए जाते और ना ही इसके बारे में आम घरों में कभी कोई बात की जाती है। इसलिए जिन लोगों को पैसे से जुड़े नियमों के बारे में पता होता है वो लोग तो बड़ी ही आसानी के साथ पैसे कमा भी लेते हैं और उन्हें बचा भी लेते हैं। लेकिन जिन लोगों को पैसे से जुड़े नियमों के बारे में पता नहीं होता वो लोग ना तो आसानी से पैसे कमा ही पाते हैं और ना ही उन्हें बचा ही पाते हैं। इसलिए पैसे से जुड़े नियमों के बारे में जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों, अगर आप भी आसानी से पैसा कमाना और उसे बचाना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। रूल नंबर वन है एनीवन कैन बिकम रिच। दोस्तों, पैसे से जुड़ा सबसे पहला नियम यह है कि जिंदगी में कोई भी इंसान अमीर बन सकता है, फिर चाहे वो कितने ही गरीब परिवार से क्यों न हो। ये तो बस इस बात पर निर्भर करता है कि अमीर बनने के लिए वो इंसान अपने कदम किस तरफ बढ़ाता है। क्योंकि दोस्तों, पैसा एक ऐसी चीज है जो किसी भी इंसान के बीच में भेदभाव नहीं करता, इसलिए कोई भी इंसान अमीर बन सकता है। तो अगर कभी भी आपके दिमाग में यह बात आए कि आप अमीर नहीं बन सकते तो आपकी ये सोच बिल्कुल गलत है दोस्तों, क्योंकि पैसों से जुड़ा नियम यह कहता है कि जीवन में कोई भी इंसान अमीर बन सकता है। Rule number two, how much important money for you. दोस्तों, पैसों से जुड़ा यह भी एक जरूरी नियम है कि आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी लाइफ में पैसों की क्या अहमियत है। जैसे हर इंसान के लिए पैसे की अहमियत अलग-अलग होती है। जैसे कुछ लोग तो थोड़े से पैसे कमाकर ही खुश हो जाते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि उनके पास अब पैसा आ गया है तो वो तो सिर्फ अपनी जरूरत के हिसाब से ही पैसा कमाना चाहते हैं, ज्यादा नहीं। जबकि कुछ लोगों के पास अपना घर, गाड़ी या दूसरी जरूरी चीजें लेने के लिए पैसा आ जाता है तो वो उतने में ही संतुष्ट हो जाते हैं। इस तरह से सभी लोगों की जिंदगी में पैसे की अहमियत अलग-अलग होती है। वैसे भी आपको अपनी जिंदगी में यह तय करने की जरूरत है कि कितने पैसे कमाने के बाद आप संतुष्ट हो जाएंगे, और अगर आपको यह क्लियर होगा तो आप उसी हिसाब से अपनी जिंदगी में काम कर पाओगे और आगे बढ़ पाओगे। इसलिए हर इंसान को यह पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है कि उसकी जिंदगी में पैसों की क्या अहमियत है। Rule number three, set time bound goal for you. दोस्तों, अगर आप अपनी जिंदगी में ज्यादा पैसे कमाना चाहते हो तो इसके लिए जरूरी है कि आप अपने जीवन में छोटे बड़े समयबद्ध लक्ष्य निर्धारित करें।
क्योंकि समयबद्ध लक्ष्य निर्धारित करने से आपको यह क्लियर पता रहेगा कि आपको अपने लक्ष्य को कितने समय में हासिल करना है, जिससे उस लक्ष्य को हासिल करना आपके लिए आसान हो जाएगा। और ये पहले से सोच कर रखें कि उस लक्ष्य को हासिल करने के रास्ते में आपको किन-किन दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है और आप उनसे कैसे निपटेंगे। क्योंकि जब आप अपने लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में मेहनत करना शुरू कर दोगे और उस रास्ते में आपको उन दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, तो आपको यह पहले से क्लियर होगा कि आपको उनसे कैसे निपटना है, जिससे आपके दिमाग पर फालतू का स्ट्रेस भी नहीं होगा और आप अपने लक्ष्य को बड़ी आसानी के साथ हासिल कर पाओगे। और अगर आपकी जिंदगी में कोई लक्ष्य होगा ही नहीं तो आप काम किसके लिए करोगे और ऐसे में आप ज्यादा पैसे नहीं कमा पाओगे। इसलिए ज्यादा और तेजी से पैसे कमाने के लिए अपने जीवन में समयबद्ध लक्ष्य जरूर निर्धारित करें। Rule number four, keep your goals secret. अपने लक्ष्यों के बारे में किसी को भी ना बताना। दोस्तों, ये भी एक बहुत ही जरूरी नियम है जो आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि अपने लक्ष्य को हमेशा सीक्रेट रखें और जब तक जरूरी ना हो आप उनके बारे में किसी को ना बताएं, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो हो सकता है कि वो आपको कोई गलत राय दे दे या उसकी बातें आपको अपने लक्ष्य से भटका दे, या फिर आपका लक्ष्य पूरा ना होने पर लोग आपको ऐसी ऐसी बातें बोल सकते हैं जिनसे आप अंदर से टूट जाओ, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपका वो प्लान चोरी हो जाए। और पहले से अपने लक्ष्य के बारे में किसी दूसरे को बताने से उसके पूरे होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि जब तक आप कामयाब ना हो जाओ अपने लक्ष्य के बारे में कभी किसी को ना बताएं। Rule number five, don't be lazy. दोस्तों, आलस से हमेशा दूर रहें। हमेशा याद रखें कि आलसी इंसान कभी अमीर नहीं बन सकता। इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ये तो आप सब जानते ही होंगे कि आलस से पैसे कभी नहीं कमाए जा सकते। पैसा कमाने के लिए आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। इसलिए अगर आपको ज्यादा आराम करना या ज्यादा देर तक सोना पसंद है तो ये बात समझ लें कि पैसा खुद चलकर आपके पास कभी नहीं आएगा। उसके लिए आपको खुद ही एफर्ट करना होगा। पैसा कमाना आसान तो जरूर होता है, लेकिन आलसी इंसान के लिए कभी नहीं। इसे कमाने के लिए आपको कुछ ना कुछ त्याग और संघर्ष जरूर करना पड़ता है, तब जाकर आप अपने जीवन में अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। अगर आप किसी सक्सेसफुल इंसान की जीवनी पढ़ोगे तो आपको यह पता चलेगा कि उसने अपने शुरुआती दौर में कितना ज्यादा संघर्ष और मेहनत की थी, तब कहीं जाकर वो आज इस मुकाम पर पहुंचा है कि उसके लिए पैसा कमाना बहुत ही आसान हो गया है। इतना आसान कि सोते समय भी वो पैसे कमाता है। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको अपना खुद का भी एग्जाम्पल दे सकता हूं। अभी आप मेरे जिस चैनल पर ये वीडियो देख रहे हो, मुझे उस चैनल से भले ही थोड़ा पैसा मिलता हो, लेकिन जब मैं सोता होता हूं उस समय भी मेरे इस चैनल से मुझे पैसा मिल रहा होता है और ये मेरे लिए इतना आसान एक दिन में नहीं हुआ है दोस्तों, बल्कि इसके लिए मैंने सालों मेहनत की है, तब कहीं जाकर आज मुझे सोते समय भी पैसा मिल रहा है। तो अब अगर आप भी आसानी से और ज्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो मेहनत करने के लिए हमेशा तैयार रहना और संघर्षों से कभी मत घबराना, क्योंकि संघर्षों के बाद ही इंसान को सफलता मिलती है। और आलस से तो हमेशा दूर ही रहना, क्योंकि आलस इंसान को जिंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ने देता। Rule number 6, why you want money. दोस्तों, पैसा कमाने के नियम में यह बात भी शामिल है कि आपको यह पता होना चाहिए कि आखिर आप पैसा क्यों चाहते हो। सभी लोगों के इसके बारे में अलग-अलग विचार हो सकते हैं। जैसे किसी को अच्छा घर बनाना है, किसी को अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन देनी है, तो किसी को अच्छा लाइफस्टाइल जीना है। इस तरह से इस बारे में आपका जवाब कुछ भी हो सकता है। ऐसा करने से आपको पैसा कमाने के लिए प्रेरणा मिलेगी और आप इस बात को ध्यान में रखकर ज्यादा पैसा कमा सकते हो। इसलिए इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि आपको पैसा क्यों, कब और कितना चाहिए। Rule number 7, have money make money. पैसा ही पैसे को बनाता है। दोस्तों, पैसों से जुड़े नियमों में एक ये भी नियम है कि पैसा हमेशा पैसे को बनाता है। इसलिए अमीर लोग अपने पैसे का सही इस्तेमाल करके उस पैसे से और भी ज्यादा पैसे कमाते हैं और उनके पैसे हमेशा बढ़ते रहते हैं। और गरीब लोगों के पास जितने भी पैसे आते हैं वो सारे पैसे को खर्च कर देते हैं और कुछ भी सेव नहीं करते, इसलिए उनके पास थोड़े भी पैसे नहीं बचते और यही वजह है कि वो ज्यादा पैसे नहीं कमा पाते। इसलिए ये जानना बहुत ही जरूरी हो जाता है कि आप पैसे से ही ज्यादा पैसे बना सकते हो और आप थोड़े-थोड़े पैसे सेव करना शुरू कर दो और फिर जब अच्छा खासा अमाउंट आपके पास सेव हो जाए तो फिर उस पैसे को किसी अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करके आप उस पैसे से और भी ज्यादा पैसे कमा सकते हो। Rule number 8, calculate returns before investing. दोस्तों, कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको उस इन्वेस्टमेंट पर मिलने वाले रिटर्न की कैलकुलेशन पहले ही कर लेनी चाहिए। यह भी पैसों से जुड़ा एक जरूरी नियम है। अक्सर लोग बिना सोचे समझे कहीं पर भी अपने पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं, जबकि उन्हें यह पता ही नहीं होता कि उन्हें उस इन्वेस्टमेंट पर कब और कितना पैसा रिटर्न में मिलने वाला है। दोस्तों, इसलिए बहुत ही जरूरी हो जाता है कि आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करने से पहले सभी चीजों की कैलकुलेशन करके रखें। यह भी पैसों से जुड़ा एक जरूरी नियम है जिसके बारे में आपको पहले से जानकारी होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। Rule number 9, money is result not a gift. पैसा परिणाम है, उपहार नहीं।
दोस्तों, ये भी एक जरूरी नियम है जिसके बारे में आपको पहले से पता होना चाहिए कि पैसा कोई उपहार नहीं है, बल्कि ये परिणाम होता है आपकी मेहनत और आपके संघर्ष का। जैसा कि आप जानते ही हो कि एक इंसान पूरे महीने सुबह से शाम तक मेहनत करता है, तब कहीं जाकर उसे पैसा नसीब होता है। इसलिए अगर आप तेजी से और ज्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो आपको अभी से कड़ी मेहनत करनी चाहिए ताकि आप सोते समय भी बड़ी आसानी से पैसा कमा सको। तो दोस्तों, ये थे पैसों से जुड़े कुछ जरूरी नियम जिन्हें आप अपनी जिंदगी में लागू करके बहुत ही जल्द एक कामयाब और अमीर इंसान बन सकते हो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद दोस्तों।